Kabul Airport पर गुरुवार शाम को हुए लगातार दो विस्फोट में कई लोगों के मारे जाने की खबर है। अमेरिकी अधिकारियों ने बताया है कि दूसरा धमाका यूएस आर्मी के सैनिकों को निशाना बनाकर किया गया था। Pentagon ने बताया कि काबुल हवाई अड्डे के पास स्थित बैरन होटल में या उसके करीब अमेरिकी सैनिकों को निशाना बनाकर एक और धमाका किया गया है। इसमें कई अमेरिकी सैनिक और आम नागरिक हताहत हुए हैं। हालाँकि अमेरिका ने अभी तक किसी के मौत की पुष्टि नहीं की है। उधर, राष्ट्रपति जो बाइडेन कई बार चेतावनी दे चुके हैं कि अगर अमेरिकी नागरिकों पर हमला किया जाता है तो वह तुरंत और कड़ी सैन्य प्रतिक्रिया देंगे। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय Pentagon के प्रवक्ता जॉन किर्बी ने ट्वीट कर कहा कि हम पुष्टि कर सकते हैं कि ए बी गेट पर विस्फोट एक जटिल हमले का परिणाम था, जिसके परिणाम स्वरूप कई अमेरिकी और नागरिक हताहत हुए। Kabul Airport पर अमेरिकी सैनिकों के ऊपर हुए हमले के बाद जो बाइडन तुरंत सिचुएशन रूम से हर घटनाक्रम पर नजर रखे हुए हैं। उनके साथ अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन और विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन भी मौजूद हैं। प्रशासन के एक वरिष्ठ अधिकारी के अनुसार, जब विस्फोट की सूचना मिली तो बाइडेन अपनी राष्ट्रीय सुरक्षा टीम के साथ अपनी दैनिक Afghanistan ब्रीफिंग के लिए सिचुएशन रूम में थे। बाइडेन प्रशासन से जुड़े एक अधिकारी ने बताया कि राष्ट्रपति और उनके शीर्ष सहयोगी घटना के दो घंटे बाद भी सिचुएशन रूम में ही बने हुए हैं। यहाँ उनको Afghanistan के Kabul Airport के जमीनी हालात की जानकारी दी जा रही है। जैसे जैसे हमें इनपुट मिल रहे हैं, राष्ट्रपति बाइडेन को उसके बारे में बताया जा रहा है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन खुद ही कम से कम तीन बार Kabul Airport पर हमले का अलर्ट दे चुके थे। 20 अगस्त को उन्होंने कहा था कि हम हवाई अड्डे पर या उसके आसपास किसी भी संभावित आतंकवादी खतरे पर भी कड़ी नजर रख रहे हैं। इसमें Afghanistan में ISIS सहयोगी शामिल हैं, जो जेलों को तोड़ने के बाद बाहर निकले हैं। 22 अगस्त को भी उन्होंने कहा था कि हम किसी भी स्रोत से खतरों की निगरानी और बाधित करने के लिए निरंतर सतर्कता बनाए हुए हैं। 24 अगस्त को भी बाइडेन ने कहा था कि हम जितने लंबे समय तक रहेंगे, ISIS-K नामक एक आतंकवादी समूह द्वारा हमले का जोखिम उतना ही बढ़ता जाएगा। माना जा रहा है कि जो बाइडेन अपने सैनिकों पर हुए हमले के खिलाफ एक छोटी सैन्य कार्रवाई को मंजूरी दे सकते हैं।
इसमें Taliban और बाकी अमेरिकी खुफिया एजेंसियों से मिले इनपुट के आधार पर Afghanistan में Taliban के ऊपर हमला करना भी शामिल हो सकता है। एक संभावना यह भी है कि Kabul Airport से लोगों को निकालने की प्रक्रिया कुछ दिन के लिए रोकी जा सकती है। हालात सामान्य होने के बाद फ्लाइट्स को दोबारा शुरू किया जा सकता है। Taliban से भी जो बाइडेन की टीम संपर्क करेगी और जमीनी हालात की समीक्षा कर सकती है।